Hello friends, welcome. I am your host Sudhanshu Singh. बाजार में एक अजीब सी वॉलेटिलिटी है, कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, ऊपर से कोरोना वापस आ रहा है, लॉकडाउन के डर हर जगह आ रहे हैं। ऐसे समय में जब विक्स बहुत कम है और विक्स धीरे-धीरे ऊपर की तरफ जा रही है, बाजार में कॉन्फिडेंस कम है, वॉलेटिलिटी ज्यादा है, इस समय आप ऐसी स्ट्रैटेजीज चाहते हैं जिसमें लिमिटेड लॉस और लिमिटेड प्रॉफिट हो, जो हमारे कोर्सेज का पार्ट होता ही है। आज मैं आपको इस समय एक खास तरह से बटरफ्लाई बना के दिखाऊंगा, राइट? एक स्पेशल बटरफ्लाई जो हम 23 दिसंबर को बना रहे हैं for the expiry of 29th December, which is the main expiry. ये एक स्पेशल टाइप ऑफ स्ट्रैटेजी है। बटरफ्लाई आप में से काफी लोग जानते होंगे, नहीं जानते होंगे तो हमारे चैनल पे अवेलेबल है, उस पे हम काफी काम भी करते हैं, रेगुलर पैसे भी आते हैं। अब आप देखिए, ये बटरफ्लाई टोटली रिस्क फ्री है, टोटली आप इसे हर हफ्ते बना सकते हो, टोटली रिस्क फ्री बटरफ्लाई होती है। हार्डली मतलब अगर जाने के लिए 10 रुपए होते हैं तो आने के लिए 70-80 रुपए होते हैं। That is the power of butterfly. तो अब आज हम बनाएंगे अपनी स्ट्रैटेजी में butterfly. So my friends, before I start this strategy on butterfly, मेरी रिक्वेस्ट कि आप लोग हमारे चैनल IBBM India को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आप बाजार की रियल नॉलेज एक्वायर कर पाएं और बाजार से रियल और कंसिस्टेंट पैसा कमा पाएं। हमारी कोशिश आप लोगों को रियल नॉलेज इंपार्ट करने की होती है। So please like and subscribe, do tell your friends, family members about this channel, ताकि आप रियल पैसा बाजार से कमा पाओ। Totally risk free butterfly, the weekly butterfly. अब देखिए, मैंने अपने स्क्रीन आपके सामने लगा रखी है। बटरफ्लाई का कंस्ट्रक्शन मैं इधर नहीं सिखाऊंगा क्योंकि बटरफ्लाई के कंस्ट्रक्शंस या तो आप लोगों को आते हैं, नहीं आते तो हमारे चैनल पे वीडियोस अवेलेबल है। आप बटरफ्लाई हम बहुत अच्छी तरह कई बार सिखा चुके हैं, आप बटरफ्लाई बना सकते हैं। बाजार इस टाइम खड़ा है अप्रोक्सीमेटली 17,900 के आसपास, 17,900 के आसपास बाजार खड़ा हुआ है। हमने कॉलें लगा रखी हैं ऑफ 18,150, 18,250 एंड 18,350 और पुटे लगा रखी हैं 17,900, 17,750, 17,600। कॉलें आप देख सकते हैं 100 100 पॉइंट्स के डिफरेंस पे, while puts are at a distance of 150 points. Obviously इसका रीजन है, the reason is कि we are expecting a down trend move in the market. हम मार्केट में नीचे की तरफ का मूव एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो हम उसे रेंज ज्यादा बड़ी देना चाहते हैं।
और इस समय बन भी रही है। The rules of butterfly which are taught in the advance option course, उसके हिसाब से ये बटरफ्लाई परफेक्शन में बन रही है। That is why this butterfly is getting created. ऐसा नहीं है कि ये अब्रप्ट बटरफ्लाई बनाई जा रही है, इस जगह वो रूल सुफिक्स नहीं हो रहा था, सेटिंग में नहीं आ रहा था, हेंस इधर 100 पॉइंट्स की रेंज पे वो बटरफ्लाई को क्रिएट किया जा रहा है। इस बटरफ्लाई को थोड़ा सा कॉलों को मैं और इम्प्रोवाइज कर सकता हूं आप लोगों को थोड़ा सा और डीप अंडरस्टैंडिंग देने के लिए। जैसे ये इस समय यही बेस्ट बटरफ्लाई आप लोग क्रिएट कर सकते हो। अब इनको मैं कॉपी कर लेता हूं ताकि आप लोगों को एक्सप्लेन कर सकूं। तो I will copy these और मैं एज यूजुअल एक्सेल में जाकर इन्हें पेस्ट करूंगा आप लोगों के लिए। अब ये देखिए ये डेटा यहाँ शिफ्ट हो गया है proper, that is buy price, sell price, all these things. अब बटरफ्लाई क्या बोलती है, according to the rule of butterfly आप एक लेग को बाय करते हैं, दो लेग को सेल करते हैं और एक लेग को और बाय करते हैं। तो अगर आप कॉलों को समझें तो हम पहले कॉलों को ही देख लेते हैं, इसे डिलीट कर देते हैं, इसे फिर से देख लेंगे। तो अगर आप कॉलों को अंडरस्टैंड करें तो कॉलों में आप ये वाला प्रोडक्ट बाय करेंगे, that is the call of 18,100 आप बाय करोगे तो 18,100 की कॉल आप बाय करोगे at a price of seventy seven rupees thirty five पैसा, क्योंकि सेलर के भाव पे बाय करना है। और जब मैं कुछ चीज बाय करता हूं तो मेरी जेब से पैसा चला जाता है, तो सतहत्तर रुपए पैंतीस पैसे पे मैंने ये बाय कर ली, मेरी जेब से पैसा चला गया। 18,200 की मैं दो कॉल सेल करूंगा, राइट। तो I will sell two calls of seventeen eighteen thousand two hundred. तो इसे थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, इसकी वजह से देखने में दिक्कत हो रही है। और टू लॉट्स, राइट। और एक लॉट बिक रहा है फोर्टी सिक्स रुपीज ट्वेंटी पैसा पे, which is at the buyer's price. तो forty six point two into two, my apologies, is equal to forty six point two into two, ये मैंने रिसीव कर लिए। अब 18,300 की कॉल मैं बाय करूंगा, एक lot again in order to give it a balance, और वो सेलर के रेट पे बाय होगी, तो सत्ताईस रुपए बीस पैसे मेरी जेब से चले गए। तो इस रेट पे मैंने खरीदा इन दोनों पे और इस रेट पे मैंने सेल किया। सो, हमने ये प्रोडक्ट्स यहाँ लगा दिए। अब आप इनका टोटल कीजिए, this plus this plus this, बारह रुपए पंद्रह पैसे नेगेटिव, ट्वेल्व रुपीज फिफ्टीन पैसा नेगेटिव। बाजार कहीं पर भी चला जाए आपको बारह रुपए पंद्रह पैसे से ज्यादा का लॉस नहीं हो सकता। कर लो जो रिसर्च करनी है। बाजार को अब मैं कहता हूं बाजार चला गया सत्रह हजार पांच सौ, तो क्या होगा, ये पूरे सतहत्तर रुपए पैंतीस पैसे लग जाएंगे।
ये 92.4 पूरे आ जाएंगे एज यूजुअल और ये सत्ताईस रुपए बीस पैसे पूरे लग जाएंगे। तो still the total remains twelve rupees fifteen पैसा, यानी इससे ज्यादा लॉस नहीं है। यानी कि बाजार अगर 1800 से नीचे कहीं पे भी बंद हुआ तो मेरा बारह रुपए पंद्रह पैसे का ही लॉस है। अब हम बात करते हैं अठारह तीन सौ से ऊपर, जो आपका सोचने का एरिया है, तो मैं कहता हूं बाजार अठारह पांच सौ बंद हो गया, ऊपर भाग गया, तो क्या हो जाएगा? कुछ नहीं होगा। ये जो 18,100 की कॉल है ये चार सौ रुपए से इन द मनी हो जाएगी, तो यहाँ मुझे चार सौ रुपए का प्रॉफिट होगा माइनस जो मैंने प्रीमियम इसे खरीदने में पे कर दिया, राइट। यहाँ डेट फॉर्मेट आ गया, तो हम इसे यहाँ ले जाते हैं 18,500 पे, तो 400 माइनस सेवेंटी सेवन रुपीज, ये मुझे प्रॉफिट आ गया। अब ये वाली जो कॉल है अठारह दो सौ की कॉल, ये इन द मनी बन गई तीन सौ रुपए से, राइट। तो यहाँ मेरे को लॉस होगा, इसके लिए मैंने एक में कितना रिसीव किया, 46.2 माइनस 300, ये मेरा इसमें लॉस हो गया। एक में लॉस हुआ दो सौ तिरपन रुपए अस्सी पैसे का, और इज इक्वल टू माइनस दो सौ तिरपन रुपए अस्सी पैसे इंटू टू, ये मेरा लॉस हो गया। दो कॉलें हैं क्योंकि पैरेलली ये वाली कॉल भी इन द मनी बन गई दो सौ रुपए से, यहाँ मेरे को प्रॉफिट आएगा 200 माइनस जो मैंने प्रीमियम पे कर दिया, टोटल कर लीजिए बारह रुपए पंद्रह पैसे। आपको कभी भी बारह रुपए पंद्रह पैसे से ऊपर का लॉस ही नहीं हो सकता। बटरफ्लाई की सबसे बड़ी ताकत ही यही है। ये स्ट्रैटेजी जो मैं आपको बनवा रहा हूं इस हफ्ते वो मेजर बोनेंजा है, क्योंकि इसमें रेंज बहुत बड़ी है मेरे पास, बहुत बड़ी रेंज आप लोगों को प्रोवाइड करवा रहा हूं, आप आराम से इसे बना सकते हो। तो किसी भी हालत में बारह रुपए पंद्रह पैसे से ज्यादा का लॉस नहीं हो सकता। अब मैक्सिमम प्रॉफिट कितना हो सकता है? मैक्सिमम प्रॉफिट आपको हो सकता है hundred minus twelve rupees fifteen पैसा, दैट इज सत्तासी रुपए पिचासी पैसे का, एटी सेवन रुपीज एटी फाइव पैसे का मैक्सिमम प्रॉफिट हो सकता है। और वो कब होगा? जब बाजार 18,100 से 18,300 के बीच में कहीं पे भी बंद हो जाए, जिसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है, क्योंकि बाजार को 17,950 जो उसके करंट लेवल्स हैं, अगर मैं उससे जज करने जाऊं 17,950 जहां बाजार खड़ा है, तो 200 पॉइंट प्लस या माइनस की मूवमेंट होना बहुत आम है। Yes, that's the power of this butterfly at this moment of time. Big one. Yes, so ये बटरफ्लाई आप कॉलों की तरह बनाएंगे। अब ये नहीं है कि हम बाजार को जजमेंटल करेंगे इस जगह, हम जजमेंटल नहीं बनाएंगे बाजार को इस जगह कहीं पर भी। We will not make the market judgmental at this moment of time in any considerations, we will not make the market judgmental. इसी चीज को हम पुटों से भी बनाएंगे, ठीक। तो मैं आपको पुटों से अब दिखाता हूं। तो हम ये मान लेते हैं हमने बारह रुपए पंद्रह पैसे से कॉलों से बना दी। अब हम इसे फिर से पेस्ट कर लेते हैं। अब देखिए नीचे पुटों का डेटा आ गया, ठीक है। ये कॉलों का था जिसे हमने बारह रुपए पंद्रह पैसे से बनाई दिया। पुटों में भी सेम सिचुएशन है। हम जो खरीदेंगे दैट इज 17,900 की एक पुट हम बाय करेंगे, राइट। और वो पुट हमने बाय की सेलर्स प्राइस पे नाइन्टी सिक्स रुपीज एटी पैसा पे।
पैरेलली अट्ठारह हम सत्रह हजार सात सौ पचास की दो पुट सेल करेंगे। एक पुट सेल हो रही है 5385 पे, तो इंटू टू ये मैंने रिसीव कर लिया, मेरे जेब में एक सौ सात रुपये सत्तर पैसे आ गए। पैरेलली हमें इसे फिर से हेज करना है क्योंकि हमारी दो सेल है, तो ट्वेंटी नाइन रुपीज सिक्सटी फाइव पैसा। क्या आप ऐसी यूनिक Options Strategies बाजार में ढूंढ रहे हैं जो मिनिमम रिस्क के साथ आपको रेगुलर कंसिस्टेंट रिटर्न्स दे पाए? तो डाउनलोड कीजिए IBBM का ऐप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से। और हमने 17,600 की एक पुट बाय कर ली। ये पूरा टोटल है, पूरा टोटल। अब हम इसे ऐड कर लेते हैं। अगर मैं ऐड करूं तो अट्ठारह रुपए पिचहत्तर पैसे नेगेटिव। आपको किसी भी केस में अट्ठारह रुपए पिचहत्तर पैसे से ज्यादा का लॉस हो ही नहीं सकता, लेकिन इसमें प्रॉफिट की प्रोबेबिलिटी बड़ी है। इसमें आ सकते हैं 150 माइनस एटीन पॉइंट सेवन फाइव, इसमें मैक्स, सॉरी, वन फिफ्टी माइनस एटीन पॉइंट सेवेंटी फाइव, आपको इसमें एक सौ इकतीस रुपए का प्रॉफिट आ सकता है अगर बाजार सत्रह नौ सौ से के सत्रह छह सौ के बीच में बंद हो गया, यानी सत्रह नौ सौ से सत्रह छह सौ के बीच में बंद हुआ तो आपको एक सौ इकतीस रुपए का प्रॉफिट हो सकता है। इसकी रेंज बड़ी है, इसकी रेंज बड़ी है, इतनी बड़ी रेंज कॉलों में नहीं देनी क्योंकि कॉलों में ऑलरेडी हम दूर हटके बना रहे हैं। पुटों में वो रेंज मेरे लिए पॉसिबल थी इसलिए वो रेंज बनी। ऑब्वियसली बटरफ्लाई की एक अंडरस्टैंडिंग होती है कि देखिए आप में से काफी लोग बटरफ्लाई जानते भी होंगे, उसकी तरफ अट्रैक्टेड भी होंगे, लेकिन बटरफ्लाई बनाने का एक तरीका होता है, एक सिस्टम होता है, एक पैटर्न होता है। बटरफ्लाई अंधा नहीं बनता कि जब मर्जी जहां चाहे बटरफ्लाई बना लो। बटरफ्लाई तो आर्बिट्राजिंग के लिए बनी है, बटरफ्लाई पे आर्बिट्राज करो, प्लस माइनस करो। बटरफ्लाई का ये पर्पस होता ही नहीं है। Butterfly is a systematic trade, hit and leave. अब आप दोनों तरफ ये बटरफ्लाई बनाएंगे, that is बारह रुपए पंद्रह पैसे और अट्ठारह रुपए पिचहत्तर पैसे। अब अगर मैं देखूं तो अट्ठारह रुपए पिचहत्तर पैसे प्लस बारह रुपए पंद्रह पैसे, तीस रुपए नब्बे पैसे, तीस रुपए नब्बे पैसे is the maximum risk you are taking, जिसके बदले में आप डेढ़ सौ पॉइंट कमा सकते हो। घटिया बात करूं तो सौ पॉइंट का तो मिनिमम कमा सकते हो, और सौ पॉइंट तीस पॉइंट के रिस्क पे अगर आप सौ पॉइंट कमा सकते हो, that's a return of one is to three point five. तो साढ़े तीन रुपए आने के लिए और एक रुपया जाने के लिए ये फेयर ट्रेड है। अब आपको बनाने का तरीका होना चाहिए। ये वीकली एक्सपायरी की बन रही है, हिट एंड लीव है। आपने आज फ्राइडे को बनाई और थर, अगले थर्सडे तक यानी 29 दिसंबर तक स्क्रीन पे आना भी मत, कोई मत आना, सीधा 29 दिसंबर एक्सपायरी के दिन आना है। घूमो फिरो, खाओ पियो, रिलैक्स्ड रहो, because this is what you can lose maximum, जिसकी प्रोबेबिलिटी सिर्फ एक परसेंट है, क्योंकि हमने रेंज इतनी बड़ी ली है और इतने अपने फेवर में ली है कि बाजार को हमें रिवॉर्ड करना ही पड़ेगा। Yes yes, that's the truth, उसे हमें रिवॉर्ड करना ही पड़ेगा, सच्चाई है। हम इतने बैलेंस में चल रहे हैं। बैलेंस का पर्पस ही होता है, लेवल्स दिए गए आपको। अभी हमने लेवल्स दिए निफ्टी बैंक निफ्टी के, हम उस लेवल्स पे काम कर रहे हैं। पुटों को ज्यादा स्पेस दी गई, कॉलों को कम स्पेस दी गई, बैलेंस में ट्रेड बनाया गया। तो बटरफ्लाई बनाने का एक तरीका होता है, एक सिस्टम होता है। बटरफ्लाई सिर्फ जॉबिंग के लिए नहीं होती है कि पांच रुपए पे बनाई, सात रुपए पे काटी, पांच रुपए पे बनाई, सात रुपए। Butterfly is a systematic trade और हर हफ्ते पैसे देती है, दो लेवल्स पे अलग-अलग पैसे देती है। Yes, that's the way, this is the special weekly butterfly. तो this is the same way you do. So अब हम बटरफ्लाई को समझे हैं, तो ये ट्रेड किस तरीके से हमने जेन्युइनली क्रिएट किया, हम इस बात को समझ लेते हैं एक बार और अच्छी तरीके से। तो we have the annotator in front of us, तो हमने एनोटर खोल लिया है। We will take up the pen. हमने इस प्रोडक्ट को बाय किया है, इस प्रोडक्ट के दो लॉट सेल किए हैं और इस प्रोडक्ट को फिर से बाय किया है। तो अगर इसके दो लॉट बेचे, इसका एक लॉट खरीदा, इसका एक लॉट खरीदा, तो ये बैलेंस ट्रेड है। और सेम पैरेलल हमने इसे किया है, इसके दो, इसका एक लॉट खरीदा, इसके दो लॉट बेचे, इसके एक लॉट खरीदा। तो इस पूरी बटरफ्लाई को बनाने में आप हैरान रह जाएंगे कि आपका मार्जिन लगेगा सिर्फ सत्तर हजार रुपए। सिर्फ सत्तर हजार रुपए के मार्जिन पे ये दोनों सेट क्रिएट हो जाएंगे। मतलब ये सेट और ये सेट पूरा दोनों मिला के सिर्फ सत्तर हजार रुपए का मार्जिन डिमांड करती है एक्सचेंज, क्योंकि ये पूरा हेज है। आपसे मार्जिन क्यों मांगा जाता है? आपसे मार्जिन इसलिए मांगा जाता है कि आप अनलिमिटेड रिस्क के सौदे करते हो, उल्टे सीधे। Yes, that is why exchange is demanding margin from you. यहां पर आपका मैक्सिमम रिस्क ही इकतीस रुपए इंटू पचास, पंद्रह सौ पचास रुपए का टोटल रिस्क है। कभी भी कुछ भी कुछ भी होता रहे, बाजार को आप पांच हजार ले जाओ या पचास हजार ले जाओ, इकतीस रुपए का ही रिस्क है। और आने की प्रोबेबिलिटी सौ सवा सौ पॉइंट की है। यस, बटरफ्लाई बनाने का एक तरीका है, ये एक स्पेशलाइज बटरफ्लाई है जो मैंने अभी आपको दिखाई, वीकली बटरफ्लाई। सीखना पड़ता है, समझना पड़ता है इस बटरफ्लाई को। ये pure hit and leave strategy है on a weekly basis. Weekly hit and leave, weekly hit and leave बनाइए, खुश रहिए।
यस, इस वीक ये बटरफ्लाई बन रही है totally risk free, the most beautiful strategy. लेकिन इसे बनाने का सिस्टम है माय फ्रेंड्स, अंधा नहीं है, जब मर्जी जहां मर्जी चाहे बना दो। ये कई लोग इस इकतीस रुपए की बटरफ्लाई को जो हमने थर्टी वन दोनों तरफ बनाई है, दैट इज ये बनी थी हमारी जो कॉल साइड बनी थी ये माइनस बारह रुपए पंद्रह पैसे बनी थी और पुटों की तरफ अट्ठारह रुपए पिचहत्तर पैसे नेगेटिव बनी थी। इसको तीस रुपए में, इसका टोटल थर्टी वन है। ये लोग सत्तर सत्तर रुपए में, साठ साठ रुपए डेबिट में बना के आते हैं, विच इज रॉन्ग। उस केस में तो लॉस होना पक्का है। नहीं, इसे बनाने का तरीका होता है, कहाँ बनानी है, कितने डेबिट में बनानी है। अगर आप वो नहीं जानते तो बाजार को आप हिट नहीं कर पाओगे। तरीका है, सिस्टम है, उस सिस्टम को पकड़िए और आप जीतेंगे। That is the power of this strategy. दोनों साइड मैंने बेट नहीं किया, ट्रेंड किस तरफ आएगा, ऊपर आएगा नीचे आएगा, और ट्रेंड भी नहीं चाहिए, बाजार खड़ा भी रहा तो भी पैसे आ जाएंगे। और एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं, बाजार कहीं पे भी जाता रहे, आपको ये इकतीस रुपए का एम टू एम, जो मैक्सिमम एम टू एम है, वो वेडनेसडे इवनिंग तक भी दिखाई नहीं देगा। यानी अगर वेडनेसडे इवनिंग को आपको ये श्योरिटी होती है कि भैया ये इकतीस रुपए अब मुझे लॉस हो ही जाएगा सपोजिटली, तो भी आप इसे सिर्फ दस पॉइंट के लॉस पे पूरा सौदा कवर कर सकते हो। यस, लेकिन समझना पड़ेगा कैसे। यस, मतलब वेडनेसडे इवनिंग तक तो आप कहो कि मुझे सिर्फ दस पॉइंट का ही एम टू एम है, कुछ भी होता रहे बाजार में। That is the power that this strategy has. मैंने ये आपके सामने बटरफ्लाई बना दी है, इसके रिव्यूज मैं आपको देता रहूंगा, अपनी ऐप पे इसके अपडेट्स भी डालूंगा, जो हमारी IBBM की ऐप है उस पर अपडेट्स डालूंगा इस स्ट्रैटेजी के, रेगुलर अपडेट्स आपके सामने थ्रो करूंगा कि ये इसका करंट पोजीशन क्या चल रही है इस पर्टिकुलर स्ट्राइक्स और पोजीशन की, और आपको दिखाऊंगा कि बाजार में रिस्क फ्री पैसा कैसे आता है। फॉलो कीजिए हमारी ऐप IBBM को। बटरफ्लाई सीखिए, समझिए, सट्टा मत समझिए, बटरफ्लाई को आर्बिट्राज या जॉबिंग के लिए मत समझिए। Butterfly is a real possible trade. इसके एडवांस वर्जन्स होते हैं, सिस्टम्स होते हैं जो आपको सीखने होंगे। चलिए हाल फिलहाल टाइम वेस्ट ना करते हुए आप इसे बनाइए इस सौदे को और इस हफ्ते पैसे कमाइए। With this request, signing off for now, your host Sudhanshu Singh. Thank you so much.